Hello friends, welcome back to our YouTube channel MS Point. दोस्तों हम लोग आज फिर से हाजिर हैं दूसरा एक MS Word का ट्यूटोरियल वीडियो लेके, जहां पे हम लोग डिज़ाइन करने जा रहे हैं कोई भी बिजनेस फ्लायर या बिजनेस रिलेटेड आपको कुछ भी प्रमोटिंग करने के लिए अभी जो भी मार्केटिंग पोस्टर्स बनाना है तो आप ये ऐसे डिज़ाइन आप लोग यहाँ से बना सकते हो। देखिए हम लोग this is the design. ये डिज़ाइन देखने में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, मगर ये डिज़ाइन हम लोग काफ़ी आसानी से MS Word में डिज़ाइन कर सकते हैं। This is the design we are going to replicate. चलिए स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन स्टार्ट करने के लिए पहले हम लोग के पास एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स है। अभी ब्लैंक डॉक्यूमेंट में क्या है ना, मार्जिन है। मार्जिन को हम लोग पहले उठा देंगे पूरा कैनवास यूज़ करने के लिए। तो मार्जिन उठाने के लिए हम लोग जाएंगे कहाँ पे, हम लोग जाएंगे लेआउट में, वहाँ से मार्जिन्स पे custom margin and we set all the margins to zero. सबको जीरो सिलेक्ट करते हैं, लिविंग the gutter जो था वो वाला पोजीशन छोड़ के अभी ओके करेंगे। If you get any popup message just ignore that. Okay, now we have a margin free blank canvas. ठीक है, चलिए डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन स्टार्ट करने के लिए उसको we need a shape. Shape के लिए हम लोग इंसर्ट में जाएंगे, उसके बाद shape and we take this rectangle shape, click and draw. Okay, we have this one. अभी इसमें क्लिक करके दोबारा we go to insert, shape and we are going to take this teardrop, click and draw. ठीक है, अब क्या है ना, इसका जो शेप फिल है, हम लोग शेप फिल में जाएंगे, शेप फिल में जाके उसको कलर को चेंज करके वाइट कर देते हैं। ठीक है, अभी क्या है, इसको थोड़ा रोटेट करेंगे हम लोग। आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दोनों साइड में रोटेट कर सकते हो। अब थोड़ा इसमें क्लिक करके हम लोग ड्रैग करके थोड़ा नीचे लाएंगे, थोड़ा और ऊपर जाएगा ये वाला। हाँ, लुक्स फाइन now. हम लोग इसका साइज बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। फिलहाल इसको हम लोग ये वाले शेप को हम लोग कॉपी करेंगे। ठीक है, तो कॉपी करने के लिए पहले we are going to select that, then control C and control V। देखिए हम लोग के पास दूसरा एक शेप आ गया। हम लोग इसको भी प्लेस करेंगे, उसके बाद थोड़ा रोटेट करेंगे। ओके, थोड़ा प्लेसमेंट यहाँ पे लाएंगे उसको ऊपर। Okay, we are going to again copy another shape. Okay, paste करेंगे यहाँ पे और इसको नीचे लाएंगे थोड़ा। पहले थोड़ा रोटेट कर लेते हैं, उसके बाद शेप को एडजस्टमेंट करेंगे पेज का रिक्वायरमेंट जैसे। ठीक है, लुक्स फाइन now. थोड़ा और रोटेट कर लेते हैं।
Fine, fantastic. Okay, हम लोग क्या करेंगे, अभी तीनों एक साथ सिलेक्ट करेंगे। कैसे सिलेक्ट करने के लिए हम लोग कीबोर्ड से शिफ्ट दबाएंगे, प्रेस करते हुए दूसरा शेप को हम क्लिक करेंगे, थर्ड वाला शेप को भी क्लिक करेंगे, तो तीनों शेप हम लोग का एक साथ सिलेक्ट हो चुका है। अभी क्या करेंगे हम लोग, इसको साइज़ को प्रोपोर्शनली हम लोग इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे। इसमें क्या होगा ना, छोटा बड़ा हो जाने के कोई टेंशन नहीं रहेगा। देखिए तीनों शेप हम लोग का एडजस्ट हो गया, ऐसे हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद प्लेसमेंट फिर दोबारा चेंज करेंगे, ठीक है। Okay, looks fine now. Okay, we have this shape. अभी हम लोग क्या करेंगे, नीचे एक रेक्टेंगुलर बॉक्स जैसे हम लोग ड्रॉ करेंगे। आपको पता ही है, ड्रॉ करने के हम लोग इंसर्ट में जाएंगे, shape, and we are going to take this rectangular box, click and draw, shape fill, उसको कलर थोड़ा चेंज करते हैं, येलो देखें, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसका पॉइंट्स जो है ना, एडिट शेप को हम लोग थोड़ी एडिट शेप करेंगे। कैसे करेंगे, एडिट शेप में जाएंगे, उसके बाद हम लोग पॉइंट्स को थोड़ा एडजस्ट करेंगे, edit points, click and drag. अब इसको थोड़ा एडजस्ट करो आपको जैसे लग रहा है। Okay, almost adjusted. अभी क्या दिख रहा है, ये वाला जो एग्जिस्टिंग जो पहले हम लोग टीयर ड्रॉप शेप लिए था ना, वो वाला शेप देखिए पीछे चला गया, और अभी रेक्टेंगुलर जो शेप अभी लिया ना ऊपर आ गया। हम लोग को क्या ना, रेक्टेंगुलर शेप को नीचे भेजना है, मगर बैकग्राउंड से नीचे नहीं, सिर्फ टीयर ड्रॉप के नीचे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे and send to backward. See अभी क्या हुआ, ये वाला टीयर ड्रॉप का पीछे चला गया, मगर जो बैकग्राउंड कलर का था उसको ऊपर में आ गया, ठीक है। चलिए डिज़ाइन को आगे बढ़ाते हैं। अभी ये जो टीयर ड्रॉप्स है इसका अंदर में हम लोग थोड़ा पिक्चर इंसर्ट करेंगे। पिक्चर इंसर्ट करने के लिए हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे, कोई भी टीयर ड्रॉप्स के ऊपर। देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा शेप फिल, उसमें जाएंगे हम लोग, उसके बाद पिक्चर, उसके बाद हम लोग का चार ऑप्शन मिल रहा है। हम लोग क्या करेंगे, फ्रॉम आइकन्स लेते हैं, ऑनलाइन से इमेज मिल जाएगा, हम लोग वहाँ से लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे आ गया आपका इमेजेस में हम लोग जाएंगे, यहाँ से हम लोग सर्च करेंगे। जैसे ये बिजनेस फ्लायर बनाने जा रहे हैं तो हम लोग बिजनेस रिलेटेड जो भी पिक्चर आते हैं वो थोड़ा ले लेते हैं। आपके पास अगर आपका कंप्यूटर में हो तो आप कस्टमाइज इमेज उसमें डाल सकते हो, ठीक है। तो ये वाला पिक्चर लेते हैं, अब देख लेना आपका पिक्चर जो सही लगेगा अब ये you can select. उसके बाद हम लोग इंसर्ट करेंगे। देखिए इंसर्ट करने के बाद ना पिक्चर ऊपर से नीचे कुछ उल्टा आ रहा है, तो हम लोग उसको पहले एडजस्ट करेंगे। कैसे करेंगे, रोटेट करेंगे। रोटेट करेंगे हम लोग फिर से शेप फील्ड में जाएंगे, वहाँ से जाएंगे ग्रेडियंट में, उसके बाद मोर ग्रेडियंट्स।
ये वाला ऑप्शन ध्यान से देखिएगा। उसके बाद हम लोग जाएंगे, देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है रोटेट विथ शेप, आपको दिख रहा है ना, ये वाला को सिर्फ अनचेक कर देना है। देखिए अनचेक करने से ये वाला पिक्चर एकदम सही तरीके से एडजस्ट हो गया, ठीक है, रोटेट हो गया अपने आप। क्लियर। अभी पिक्चर का ओरिएंटेशन आप थोड़ा देख लेना, जो भी ओरिएंटेशन आपको सही लगेगा वैसे वाला पिक्चर यहाँ पे यूज़ करेंगे। We are just for the designing purpose we took a random picture. Okay, now we are going to repeat the same procedure. हम लोग फिर से रिमेनिंग 2 टीयर ड्रॉप्स में पिक्चर डालेंगे। तो हम लोग पिक्चर्स में गया, वहाँ से from icon, again we are going to search like research और मे बी एनीथिंग। ओके, रिसर्च में कुछ नहीं आ रहा तो हम लोग वापस बिजनेस से ही सर्च करेंगे। आप गूगल से भी ले सकते हो, यहाँ पे जस्ट हाँ ये वाला this one close up picture आ रहा है। सेम प्रोसीड्योर, हम लोग सिर्फ रोटेट विथ शेप को अनचेक करेंगे, हो गया। Now we are going to use the third one, shape fill, picture from icons, image, take this one, या this one और मे बी this one, ये वाला सही लगेगा। अगेन रोटेट विथ शेप, ठीक है। ये पिक्चर थोड़ा कट जा रहा है तो हम लोग इसको पिक्चर को थोड़ा रिप्लेस कर देते हैं। चलिए ये वाला पिक्चर को रिप्लेस करते हैं। Picture from icon, image, centralised जो फेस होगा वैसे लेने से उसका ओरिएंटेशन सही रहने का चांसेस है। ये राइट साइड में थोड़ा कट गया हम लोग का, तो हम लोग लेफ्ट साइड में जो है वो वाला लेंगे। ये वाला ट्राई करते हैं। हाँ, इसको ऑलरेडी रोटेटेड है, फिर भी हम लोग ट्राई करके देखते हैं। देखिए रोटेट हो गया, तो लेफ्ट रोटेशन ये वाला सही लग रहा है, ठीक है। ये पिक्चर थोड़ा देखिए अभी, तो अब बाद में ये वाला पिक्चर अब ढंग से चूज़ करना ताकि ये वाला फोकस बिल्कुल बीच में आए, ठीक है। अभी क्या है ना, ये जो शेप्स का है इसमें हम लोग थोड़ा आउटलाइन डालते हैं पिक्चर में, थोड़ा और बोल्ड इफेक्ट आने के लिए। तो आउटलाइन डालने के लिए हम लोग क्लिक करेंगे इसके ऊपर। उसके बाद क्या करेंगे, शेप आउटलाइन, पहले हम लोग वाइट सिलेक्ट कर लेते हैं कलर को, उसके बाद थोड़ा बोल्ड कर लेते हैं, ठीक है। शेप आउटलाइन में जाते हैं हम लोग, उसके बाद वेट जो है वेटेज को थोड़ा इंक्रीज करते हैं। 6 pt काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। Let's try it with 3। Okay, 3 looks nice, but थोड़ा और इंक्रीज कर देते हैं, 4 ट्राई करते हैं। हाँ, ये वाला सही लग रहा है, ठीक है। आप लोग इसका जो भी से आपको आउटलाइन चाहिए आप लोग इसको एडजस्ट कर सकते हैं। We are going to repeat the same thing.
Shape fill width 4.5. Next again click on that shape outline, change the color, shape outline, weightage and then 4.5. See picture में अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये वाला थोड़ा डिज़ाइन को कंटिन्यू करेंगे। डिज़ाइन कंटिन्यू करने के लिए हम लोग को थोड़ा और दो रेक्टेंगल बॉक्सेस नीचे डालना है। तो हम लोग इंसर्ट में फिर से वापस <coughs> सॉरी जाएंगे, वहाँ से शेप्स में, वहाँ से we are going to take ये वाला रेक्टेंगुलर राउंडेड कॉर्नर वाला लेते हैं, एडजस्ट करने में थोड़ा सुविधा होगा। Click and draw. अगर शेप बाहर भी चला जाता है कैनवास का बाहर तो कोई तकलीफ नहीं है, वाला नहीं लेंगे, सिर्फ अंदर में जो है वही सिर्फ ये लोग काउंट करते हैं। अभी ये पेज इसको थोड़ा और फाइन ट्यूनिंग करने के लिए हम लोग पेज को थोड़ा बड़ा करते हैं। पेज को बड़ा करने के लिए हम लोग कीबोर्ड से कंट्रोल दबाएंगे और माउस को थोड़ा अप स्क्रॉल करेंगे, ठीक है। प्लेसमेंट को थोड़ा सही करते हैं इसका। अच्छा, उससे पहले हम लोग को क्या है ना, इसका शेप को थोड़ा एडजस्ट करते हैं। शेप एडजस्ट करने के लिए हम लोग इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम लोग को एडिट जो पॉइंट्स है उसमें जाना है, एडिट शेप में जाके एडिट पॉइंट्स करना है। शेप को थोड़ा आपको क्या करना है, इसको थोड़ा पहले एडिट पॉइंट्स को लेफ्ट राइट में हम लोग इस पर खींचते हैं थोड़ा इधर। उसके बाद ये वाला जो पॉइंट है हम लोग को थोड़ा और स्क्वीज्ड करना है। हमने यहाँ पे स्विच कर दिया उसको, ठीक है। इसको राउंड बनाते हैं थोड़ा, लुक्स नाइस now. अभी पेज को छोटा करके थोड़ा देख लेते हैं कैसे देखने में लग रहा है। देखिए सही लग रहा है, मगर ये अब में थोड़ा शार्प लग रहा है, थोड़ा उसको और एडजस्ट करते हैं ये वाला पोर्शन, इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। फिर से हम लोग एडिट पॉइंट्स में जाएंगे। देखिए अभी परफेक्ट राउंडेड कॉर्नर लग रहा है, हाँ जी एकदम बिल्कुल सही है, ठीक है। अभी पेज छोटा करके फिर से हम लोग दोबारा चेक कर लेंगे कैसे लग रहा है देखने में। देखिए अभी एकदम क्लीन लग रहा है, ठीक है। Once we have this shape ready, अभी क्या करेंगे, ये शेप को हम लोग थोड़ा कॉपी करके लेफ्ट में डुप्लीकेट करेंगे। कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी और कंट्रोल we इधर पे लाएंगे और शेप को सिर्फ रोटेट कर देंगे, ठीक है। रोटेट करने के लिए हम लोग वापस से जाएंगे rotation option, rotate object option में यहाँ से, उसका बाद flip horizontal, click on that. देखिए हम लोग का शेप क्या हो गया, रोटेट हो गया। अभी क्या होगा, हॉरिजॉन्टल पहले रोटेट कर लिया, अभी उसको वर्टिकली भी रोटेट करेंगे। फिर से हम लोग इसमें जाएंगे और फ्लिप वर्टिकल कर देते हैं, ठीक है। देखिए हम लोग को इसी तरह शेप एक आ गया। अभी इसको प्लेसमेंट हम लोग थोड़ा एडजस्ट करेंगे लेफ्ट राइट में सही से लाने के लिए। हो गया। अभी हम लोग को क्या करना है, इसका जो कलर है ना बैकग्राउंड का, पहला जो बैकग्राउंड था उसका कलर को हम लोग थोड़ा चेंज करेंगे। चेंज करने के लिए हम शेप फील में जाएंगे, वहाँ से ये वाला कलर डालते हैं। Looks nice, yes.
ओके, अभी क्या करना है, ये वाला जो आपको शेप है ना, ये शेप को हम लोग कॉपी करेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा हम लोग एक बैकग्राउंड इफेक्ट डालने जाना है, ट्रांसपेरेंसी इफेक्ट। शेप को कॉपी करके हम लोग दोबारा यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये वाला पोर्शन थोड़ा ध्यान से देखिएगा हम लोग क्या करने जा रहे हैं। शेप फिल में जाएंगे, वहाँ से जाएंगे पिक्चर में, फ्रॉम आइकन्स। आपका कंप्यूटर में हो तो आप वो वाला ऑप्शन जो है वो भी सिलेक्ट कर सकते हो। वहाँ से हम लोग जाएंगे इमेजेस में, एक बिजनेस रिलेटेड दोबारा पिक्चर सर्च करते हैं जो कम्प्लीमेंट करेगा आपका डिज़ाइन को। बिल्डिंग लेते हैं, ठीक है। बिल्डिंग का पिक्चर यहाँ नहीं मिलता, यहाँ पे मिलता है तो सही है, नहीं तो हम लोग गूगल से जाके ले लेंगे। वो वाला पिक्चर सही लग रहा है ना, this one, what do you think? Yeah, this will look nice, और this one, either of this one we can use. So let's select this one, insert करते हैं, देखिए यहाँ पे आ गया, ठीक है। पिक्चर सही लग रहा है। अभी पिक्चर का जो है ना उसको हम लोग बैकग्राउंड में डालेंगे और ट्रांसपेरेंट इफेक्ट से। अभी ये ट्रांसपेरेंसी जो इफेक्ट है हम लोग कैसे डाल सकते हैं थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। So we go to this transparency option. अगर आगे ये वाला बॉक्स ऑफ फॉर्मेटिंग पिक्चर बॉक्स आपके पास नहीं आ रहा है तो आप लोग कैसे ला सकते हो आपको पता ही है। पिक्चर में आप दो बार क्लिक करोगे आपको ये वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, नहीं तो हम लोग शेप आउटलाइन से जाके मोर ऑप्शन में जाके शेप फिल में जाके ग्रेडियंट से भी ये वाला ऑप्शन इनेबल कर सकते हो, ठीक है, फाइन। चलिए अभी देखते हैं ट्रांसपेरेंसी कैसे डाल सकते हैं। ये ट्रांसपेरेंसी ऑप्शन आपको दिख रहा है ना, इसको हम लोग थोड़ा एडजस्ट करने जाएंगे। देखिए देखिए ट्रांसपेरेंट हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, थोड़ा और डालते हैं, ट्रांसपेरेंट करते हैं थोड़ा और सा। Okay, 72, will keep it 72, ठीक है। अभी क्या है ना, ये जो ट्रांसपेरेंसी वाला जो वाला लेयर है ना, ये अभी तक ऊपर में है। अभी हम लोग को क्या है ना, इसको बैक में धकेलना है। कैसे धकेलेंगे आपको पता ही है, right click on it, send it to backward. देखिए ये भी क्या हुआ ना, जो फर्स्ट वाला जो स्क्वायर बॉक्स था उसका पीछे आया, ठीक है। अभी हम लोग को और बैक में लाना है इसको, सेंड टू बैक। हो गया, सेकंड वाला जो लेयर था उसका पीछे आया, सेकंड वाले शेप का। Now again we send it to back. देखिए अभी क्या था ना, जो ड्रॉप टीयर ड्रॉप्स का ऊंचे नीचे आया, लास्ट में जो था शेप से अभी और दो शेप बचा है उसका पीछे हम लोग को धकेलना है। देखिए फर्स्ट वाला शेप का पीछे गया, फर्स्ट सेकंड वाला, अभी फर्स्ट वाला शेप का भी हम लोग पीछे जा सकते हैं, ठीक है। ये वाला हम लोग प्रोसीड्योर फॉलो कर सकते हैं। ऐसे करते करते इसको क्या पूरा हम लोग पीछे में डाल दिया, और सेंड टू बैक करने से भी चला जाता, मगर हम लोग आपको समझाने की कोशिश कर रहे थे, इसलिए हम लोग I try to explain every procedure, ठीक है। देखिए ये वाला पोर्शन हम लोग कंप्लीट हो गया, एक ट्रांसपेरेंट इफेक्ट आ गया हम लोगों पर पास, ठीक है। चलिए डिज़ाइन को आगे बढ़ाते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये वाला शेप में क्लिक करेंगे, उसके बाद हम लोग जाएंगे शेप फिल में, इसका कलर चेंज करके ये वाला कलर डालते हैं। उसके बाद shape outline, no outline, same we are going to repeat with this one, shape fill, use this color and shape outline, no outline, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग जाते हैं शेप आउटलाइन, इसका भी आउटलाइन हटा देते हैं, जिसका जिसका आउटलाइन था उसका हटा दिया हम लोग। चलिए डिज़ाइन को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। हम लोग थोड़ा यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स डालेंगे। टेक्स्ट बॉक्स डालने के लिए हम लोग को जाना है इंसर्ट में, वहाँ से जाना है यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स ऑप्शन में, आपको यहाँ इसको क्लिक करना है। उसके बाद draw text box, click and draw. अभी आपको जो डिजायर्ड टेक्स्ट है आपको यहाँ पे टाइप करो। उसके बाद हम लोग फॉर्मेटिंग उसको चेंज करेंगे, नॉर्मल वर्ड का फॉर्मेटिंग है, डबल क्लिक करके उसके बाद उसका साइज थोड़ा चेंज करते हैं। बिजनेस 48 लुक्स नाइस, पर मगर हम लोग क्या है ना उसका फॉन्ट का स्टाइल थोड़ा चेंज कर लेते हैं, थोड़ा और बोल्ड कर लेते हैं। Let's make it 40। इसका कलर को वाइट करते हैं, टेक्स्ट का कलर को वाइट करते हैं। बैकग्राउंड वाइट है, अगर टेक्स्ट का कलर वाइट करेंगे तो हमको दिखाई नहीं देगा, तो will change that later on. Okay, पहले इसको टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग क्या करते हैं, शेप फील्ड में जाते हैं, शेप फील्ड में जाके नो फिल कर देते हैं। देखिए अभी आ गया क्या, आपको बैकग्राउंड हट गया तो अभी पूरा नॉर्मल बैकग्राउंड में आ गया। ठीक है, अभी शेप आउटलाइन में हम लोग जाएंगे, नो आउटलाइन करके पहले हटा देते हैं टेक्स्ट बॉक्स का। उसके बाद अभी हम लोग ये टेक्स्ट का जो कलर है उसको हम लोग चेंज करते हैं, वाइट कर दिया। Did you get that? कैसे हुआ ये वाला? एक्चुअली क्या होता ना, जब हम लोग टेक्स्ट बॉक्स लिए थे, टेक्स्ट बॉक्स के पर्टिकुलर कलर था वाइट कलर, तो उसमें अगर वाइट टेक्स्ट डालते तो कुछ दिखाई नहीं देता, इसलिए हम लोग क्या किया, पहले टेक्स्ट बॉक्स का जो था उसको हटा दिया। अभी उसके बाद हम लोग ये वाला प्रोसीजर ऑप्ट किया। अभी क्या करते हैं, चलिए टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग कॉपी करते हैं। कॉपी करके हम लोग पेस्ट करके दूसरा टेक्स्ट बॉक्स हमको मिल गया विथ सेम इफेक्ट। अभी इसमें दूसरा टाइप करते हैं विद अस, विद अस, सही है। उसके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क्स डालते हैं दो वाला। हाँ, अब इसको थोड़ा अलाइन करेंगे, पहले टेक्स्ट बॉक्स को छोटा करके उसके बाद इसको क्लोज में हम लोग प्लेस करेंगे। देखिए looks fine now, right. Will continue this procedure. हम लोग फिर से दोबारा ये वाला टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करेंगे, नीचे लाएंगे। अभी we are going to add some small details into it. ये डिटेल्स काफ़ी महत्वपूर्ण पार्ट है ये डिज़ाइन का। थोड़ा आप लोगों को टेक्स्ट का जो भी आप लोगों का बिजनेस का मैसेज पुट अक्रॉस करना है आपका कस्टमर के पास, वो वाला पोर्शन, ये वाला जो टैग जो लाइन्स है, इंपॉर्टेंट लाइन्स आप यहाँ पे डाल सकते हो। पहले we have this text here और double click on it, change करते हैं कलर को थोड़ा, और फॉन्ट स्टाइल आपको जो भी यूज़ करना है आप कर सकते हो। ये वाला फॉन्ट स्टाइल थोड़ा कर्सिव आ रहा है, मगर हम लोग कुछ स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल सा फॉन्ट ये वाला, okay, we are going to include that cursive style as well. Okay, थोड़ा और बड़ा करना पड़ेगा इसको, 70, बोल्ड कर लेते थोड़ा इसको। Okay fine, let's make it 82 as well. अभी इसको हम लोग ऊपर में जाके प्लेस करेंगे, थोड़ा थोड़ा और ऊपर, हाँ ठीक है। अब इसका कलर क्या बोलते हैं, कलर थोड़ा और डीप डाल देते हैं इसमें। Let's make it bit like yeah this one looks absolutely fantastic. देखिए थोड़ा अच्छा ग्लो आ गया डिज़ाइन में। चलिए we continue the design. Now we need to insert some text boxes. So अभी इसको फिर से जो एग्जिस्टिंग टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करके हम लोग ऊपर में लाते हैं थोड़ा। अभी टेक्स्ट का साइज़ को छोटा करेंगे, पहले एक डमी टेक्स्ट थोड़ा यहाँ से ले लेते हैं, कुछ भी पेस्ट करके उसके बाद पेस्ट का साइज़ को थोड़ा छोटा कर लेंगे। फॉन्ट में जाके हम लोग इसको 10, ओके आगे देखिए हम लोग के पास डमी टेक्स्ट बॉक्स है, एक टेक्स्ट बॉक्स हम लोग यहाँ पे रखते हैं, थोड़ा और ऊपर में लाते हैं, ठीक है। अलाइनमेंट सही लग रहा है। नीचे एक हम लोग वेबसाइट का लिंक डाल देते हैं, कुछ भी www.yourwebsite.com। Colour को थोड़ा चेंज करके इसको थोड़ा ब्यूटीफाई करते हैं। पहले बॉक्स को हम लोग सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद साइज को let's make it 18, 16, okay this one 14 looks nice. थोड़ा नीचे लाते हैं और उसको कलर को चेंज करके थोड़ा डिस्टिंग कर देते हैं। ओके तो एक काम करते हैं, पहले dot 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 com को दूसरा कलर देते हैं। चलिए देखते हैं कैसे लगता है। Okay look, make it white and .com को भी हम लोग वाइट करते हैं। थोड़ा फोकल पॉइंट डाल दिया वेबसाइट का नेम को, ठीक है। थोड़ा और एडजस्टमेंट कर दिया, फाइन ट्यूनिंग। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे एक आपका कंपनी का लोगो डाल सकते हो लेफ्ट कॉर्नर में, टॉप कॉर्नर में। हम इंसर्ट करने के लिए हम लोग शेप्स में जाएंगे, पहले एक शेप ले लेते हैं, एक रेक्टेंगुलर शेप ले लिया। उसके बाद हम लोग उसमें क्लिक करेंगे, शेप फिल में जाएंगे, पिक्चर में जाएंगे। आपका कंप्यूटर में अगर आपका कंपनी का ब्रांड का लोगो है तो आप डाल सकते हो। हम फॉर this design purpose हम लोग एक रैंडम सा कुछ भी इसमें एक डालते हैं। चलिए let's use this one as the logo, ठीक है। इसका कलर को हम लोग चेंज कर देते हैं थोड़ा डिस्टिंग के लिए। पहले इसका साइज छोटा कर लिया, उसके बाद हम लोग आते हैं पिक्चर वाला ऑप्शन में, वहाँ से आएंगे picture colour and let's make it yellow.
हाँ ठीक है, थोड़ा और उसको एडजस्ट करेंगे प्लेसमेंट को। शेप आउटलाइन में जाके पहले इसको आउटलाइन हटा देते हैं, उसके बाद हम लोग नीचे थोड़ा टेक्स्ट डाल देते हैं, कंपनी का टैगलाइन हम लोग डाल देते हैं, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स हम लोग पहले यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, वाइट वाला कॉपी करते हैं क्योंकि हम लोग टेक्स्ट का कलर वाइट रखने जा रहे हैं। <coughs> सॉरी, कंपनी का टैगलाइन आप यहाँ पे डाल दो। हम लोग कंपनी का नाम है MS Point, so we are going to use that. Font कुछ थोड़ा चेंज करते हैं, या टेक्स्ट बॉक्स को छोटा कर देते हैं क्योंकि हम लोग थोड़ा और एक कंपनी का नाम पहले लिख दिया, उसके बाद हम लोग टैगलाइन डालेंगे थोड़ा और। <coughs> सॉरी, टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करके नीचे हम लोग डालते हैं, इसका साइज छोटा करेंगे। पहले हम लोग टाइप कर लेते हैं your tagline, fine. फिर टेक्स्ट का साइज थोड़ा छोटा करते हैं, पहले सिलेक्ट करके आप उसका साइज छोटा कर ले, 10, let's make it 10। आपको अगर चाहिए तो आप इसका स्टाइल चेंज कर सकते हो। Looks nice right. Page को छोटा करके थोड़ा देख लेंगे कैसे लग रहा है। देखिए डिज़ाइन अभी अच्छा लग रहा है, अच्छा चल रहा है। नेक्स्ट हम लोग कंटिन्यू करेंगे, थोड़ा और टेक्स्ट डालेंगे। चलिए हम लोग डिज़ाइन को कंटिन्यू करते हैं, थोड़ा और टेक्स्ट बॉक्स डालते हैं यहाँ पे, Ctrl C Ctrl V, capital में Y लिखते हैं, उसको टेक्स्ट बॉक्स को छोटा करके साइज को भी थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। Let's keep it 26। Text box को हमेशा आप छोटा कर लेना, ठीक है। जब भी टेक्स्ट बॉक्स आपको हो जाएगा, बॉक्स हमेशा याद करके छोटा कर लेंगे, नहीं तो ये स्पेसिंग का इशू आ जाएगा। दूसरा, जब भी आप टेक्स्ट बॉक्स डालोगे ओवरराइट होने के चांसेस है। We copied another text box. अभी यहाँ पे लाइक why choose us, ठीक है। कलर चेंज करके इसको हम लोग का थीम कलर यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा yellow, dark yellow. Now we take another text box, छोटा टेक्स्ट बॉक्स, तो इसलिए हम लोग ये वाला छोटा वाला कॉपी किए, नहीं तो फॉर्मेटिंग का काम हम लोग को करना पड़ेगा। Now let's make it a bullet.
चलिए इसको थोड़ा ब्यूटीफाई करते हैं, थोड़ा बुलेट्स डालते हैं, ठीक है। डिजाइनर वाला बुलेट डालते हैं। इसके लिए हम लोग क्या करना है, पहले टेक्स्ट बॉक्स को आप सिलेक्ट करो। यहाँ पे देखिए आपको बुलेट ऑप्शन मिलता है, ठीक है। यहाँ पे सिलेक्ट करो, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद we are going to use this one, ठीक है। हो जाने के बाद अभी देखिए ये वाला सब एक ही लाइन में है, हम लोग इसको थोड़ा अलग अलग लाइन में डालते हैं। तो पहला लाइन का जो लास्ट है उसमें हम लोग पहले सिलेक्ट कर माउस कर्सर लेके जाएंगे फर्स्ट लाइन का लास्ट में। उसके बाद कीबोर्ड से आप डिलीट दबाओ और एंटर दबाओ, ठीक है। इसी तरह आपको जहाँ पे चाहिए आप लोग ये क्या कर सकते हो, अलग से बुलेट्स क्रिएट कर सकते हो। नहीं तो आप लोग ऑल्टरनेटिवली सिंगल लाइन आप एक एक साथ यूज़ कर सकते हो। देखिए हम लोग का थोड़ा बुलेट्स वाला डिजाइनर बुलेट्स हम लोग के पास यहाँ पे आ चुका है, राइट। तो ये वाला सेक्शन भी हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। और एक बुलेट डाल देते, थोड़ा सेक्शन थोड़ा और फिल हो जाएगा, राइट। Looks nice now. थोड़ा प्लेसमेंट देख लेते हैं, इसको छोटा करके थोड़ा देख लेते हैं कैसे आ रहा है डिज़ाइन। अभी तक डिज़ाइन अभी सही लग रहा है। चलिए डिज़ाइन को और आगे बढ़ाते हैं। We need another text boxes. अभी टेक्स्ट बॉक्स को और लेते हैं। ये वाला सेक्शन में हम टेक्स्ट बॉक्स, ये this is a business flyer, business poster design है, तो काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा डिटेल्स डालने के लिए, प्लस कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए। तो अभी ये वाला जो सेक्शन है टेक्स्ट बॉक्स सेक्शन, आप सबको यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है। ये वाला सेक्शन भी हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। थोड़ा एडजस्टमेंट यहाँ पे डालेंगे, दूसरा भी वाला टेक्स्ट बॉक्स को अगेन कॉपी करेंगे, यहाँ पे डालते हैं टेक्स्ट बॉक्स को। हम लोग फिलहाल अभी डमी टेक्स्ट यूज़ कर रहे हैं, आप अपना जो भी टेक्स्ट है इंपॉर्टेंट टेक्स्ट आप यहाँ पे डाल सकते हो। कस्टमर आपको जो भी डिटेल्स देते हैं उसको आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। MS point use करने से सबसे बेनिफिट एरिया यही है कि आप खुद एडिट कर सकते हो, कस्टमर एडिट कर सकते हो, ठीक है। ये वाला पोर्शन हो गया। हम लोग फिर से ये वाला टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करके टेक्स्ट बॉक्स डालते हुए कंटिन्यू डिज़ाइन को कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी क्या है ना, ये वाला सेक्शन को हम लोग थोड़ा और थोड़ा बेहतर डिज़ाइन करेंगे, इसलिए हम लोग पहले इसका जो ओरिएंटेशन है उसको पहले मिडिल कर लिए, इसको थोड़ा नीचे में लाते हैं, थोड़ा और नीचे लाते हैं, एकदम बीचों बीच लाते हैं, ठीक है। अभी क्या करना है, हम लोग को एक थोड़ा यहाँ पे पिक्चर इंसर्ट करना है और एक टैगलाइन डालना है। तो हम लोग पिक्चर इंसर्ट करने के लिए पहले एक बॉक्स ड्रॉ करेंगे। शेप्स में जाके एक रेक्टेंगुलर बॉक्स ड्रॉ करते हैं।
एक कॉल टू एक्शन कोई भी पिक्चर यहाँ से डालते हैं। हम लोग जाएंगे पिक्चर में, फ्रॉम your file, आपको जो भी कॉल टू एक्शन पिक्चर यहाँ पे डालना है आप डाल सकते हो। We are going to use this that this shine, और यहाँ पे इसको एडजस्ट करके पहले शेप आउटलाइन को पहले हटा देते हैं, नो आउटलाइन कर देते हैं। उसके बाद इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे, इसका साथ एक बोल्ड टेक्स्ट डालेंगे। टेक्स्ट बॉक्स हम लोग कॉपी करके यहाँ पे लाया, इसको थोड़ा बड़ा कर लिया बॉक्स को। उसके बाद हम लोग टेक्स्ट टाइप करते हैं क्रिएटिव, टेक्स्ट बॉक्स को छोटा करके कलर को चेंज करके ब्लैक रखते हैं, साइज़ को थोड़ा और छोटा एडजस्ट करते हैं, थोड़ा और नीचे, या लुक्स नाइस, 20 लुक्स फाइन। अभी ये वाला टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग कॉपी करेंगे, पहले एडजस्ट करके थोड़ा इधर और डाल देते हैं। ओके, टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी करके नीचे लाएं, क्रिएटिव बिजनेस प्लेसमेंट यहाँ पे कर दिया। ये वाला पिक्चर को थोड़ा यहाँ पे डाल लाते हैं। ओके, चलिए देखते हैं डिज़ाइन कैसे आ रहा है हम लोग का। छोटा करके पेज थोड़ा देख लेते हैं। देखिए डिज़ाइन कैसे लग रहा है, सही लग रहा है, ठीक है। चलिए इसको कंटिन्यू करते हैं डिज़ाइन को। अभी क्या है, बचा हुआ है सिर्फ ये वाला जो बॉक्सेस है, दो बॉक्सेस में हम लोग थोड़ा पिक्चर्स एंड डिटेल्स डालेंगे टेक्स्ट बॉक्सेस जैसे। तो एग्जिस्टिंग जो भी है हम लोग के पास उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग क्या कर सकते हो, और ऑल्टरनेटिवली आपको पता ही है। तो हम लोग सी वाली इमेज को कॉपी करते हैं यहाँ से, यहाँ पे ला दिया, पिक्चर में जाते हैं, इसका कलर चेंज करके देते हैं, ठीक है। ये वाला ला दिया। अब ये वाला दूसरा इमेज आप यूज़ कर सकते हो, मगर ये दोनों टेक्स्ट बॉक्स हम लोग एक साथ सिलेक्ट करके यहाँ से कॉपी करके लाए। आपको पता ही है दोनों बॉक्स एक साथ सिलेक्ट करने के लिए कीबोर्ड से आपको कंट्रोल दबा के आप कर सकते हो। टेक्स्ट बॉक्स आप हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट चेंज कर लिए, नीचे और एक ये वाला सेम टेक्स्ट हम लोग यूज़ करने जा रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ कलर चेंज कर देंगे, इसको वाइट कर देंगे। ये सिंपल सा प्रोसीडियर है, हम लोग इसको रिपीट नहीं कर रहे, आपको ऑलरेडी पता है कैसे करना है। हम लोग we are just going to continue the design और यहाँ पे थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लेंगे।
ये वाला सेक्शन भी हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। हम लोग नीचे थोड़ा और कॉल टू एक्शन डालेंगे या कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालेंगे, ठीक है। तो हम लोग इंसर्ट में जाएंगे, शेप्स में जाएंगे, एक रेक्टेंगुलर बॉक्स लेते जा रहे हैं। यहाँ पे एक छोटा बॉक्स डालते हैं और कॉन्टैक्ट का फ़ोन का एक आइकॉन डालते हैं। यहाँ पे शेप फिल में जाएंगे, पिक्चर से शेप फिल करेंगे from a file. Okay, we have this phone icon here. अभी फ़ोन नंबर नीचे डाल देते हैं। इसके बाद पहले हम लोग आउटलाइन का नो आउटलाइन करके इसका साइज़ को थोड़ा छोटा करके हम लोग बगल में भी फ़ोन नंबर डाल देते हैं, ठीक है। फ़ोन नंबर डालने के लिए आपको पता ही है, एक टेक्स्ट बॉक्स को आपको कॉपी करना है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग फ़ोन नंबर डालेंगे। फ़ोन नंबर, फैक्स नंबर आपको जो डालना है आप यहाँ पे डाल सकते हो। मैं उसको थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं। रैंडम <clears throat> number हम लोग यूज़ करें अभी यहाँ पे। ओके, इस सेम बॉक्स को हम लोग कॉपी करके नीचे ला दिया, ठीक है। अब ये वाला नंबर आपको जो यूज़ करना है आप कर सकते हो। Looks fine now. Phone number हम लोग को मिल चुका है। नेक्स्ट हम लोग को कंपनी का एड्रेस या कंपनी का वेबसाइट, ईमेल एड्रेस आपको जो भी डालना है आप डाल सकते हो। We are going to use, let's use address here. ये टेक्स्ट बॉक्स हम लोग कॉपी करके यहाँ लाते हैं, your address. आप दो के जगह तीन भी डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। कंपनी का फ़ोन नंबर हो चुका है, ईमेल आईडी डाल सकते हो, लोकेशन डाल सकते हो, वेबसाइट एड्रेस डाल सकते हो। Website address we already used in the top right corner. ये एडिटेबल वर्जन है, हम लोग आपको दे देंगे डाउनलोड करने के लिए। और डाउनलोड करके आपका जो भी डिटेल्स यहाँ पे डालना है आप ये वाला सेक्शन आप डाल सकते हो। देखिए हो चुका है। हम लोग एक अलग से एक शेप यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे एक थोड़ा और आइकन डाल देते हैं with picture from file. Let's use the location icon here. देखने में थोड़ा सही लग रहा है, ठीक है। शेप फिल में जाके नो आउटलाइन, शेप आउटलाइन में जाके रहता थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। हम लोग का डिज़ाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है।
देखा हम लोग का डिज़ाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट है, ठीक है। ये वाला डिज़ाइन हम लोग ऐसे बनाए, आप डिज़ाइन को आप पिक्चर चेंज कर सकते हो या एडिटेबल फाइल को लेकर आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। कलर कॉम्बिनेशन आप चेंज कर सकते हो या डिज़ाइन को और ब्यूटीफाई भी कर सकते हो। हम लोग ट्राई कर रहे थे आपको दिखाने के लिए कि आप एक कोई भी बिजनेस फ्लायर और कोई भी फ्लायर आप MS Point में MS Word use करके कैसे बना सकते हो, ठीक है। ये था आज के वीडियो, यहाँ तक ही। अगर आपका वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा या इसी तरह MS Word का डिफरेंट काइंड ऑफ ट्यूटोरियल्स आपको चाहिए तो ये चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और do give such thumbs like to inspire us and keep coming with more videos. Okay, thanks for watching.